All right ladies and gentleman, तो आज हम बात करेंगे upper caste versus lower caste, I mean in good sense, ठीक है। तो हम यहाँ पे किसी को डिस्क्रिमिनेट नहीं कर रहे हैं, बस हम यहाँ आपको जनरल बातें बता रहे हैं, ठीक है। तो कुछ लोगों का डाउट है कि सपोज कोई अपर कास्ट की गर्ल है, ओके, और वो किसी लोअर कास्ट के बॉय से शादी कर लेती है, तो क्या उसे जो बेनिफिट्स होते हैं जो कास्ट को मिलते हैं रिजर्वेशन के, क्या वो उस लड़की को बेनिफिट्स मिलेंगे या नहीं? तो answer of this question is जी बिल्कुल नहीं, कोई भी आपको बेनिफिट्स नहीं मिलेंगे, ठीक है। हालांकि आपकी जो कास्ट है वो चेंज हो जाएगी, यानी कि आप उस लोअर कास्ट में कहलाए जाओगे सोसाइटी में, लेकिन आपको जो कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस है वो आपको अपर कास्ट का ही रहेगा। सपोज आप, आप सोच रहे हैं कि यार उससे शादी करके अगर आपको कोई जॉब मिल जाएगी रिजर्वेशन के थ्रू, तो ऐसा बिल्कुल नहीं होने वाला, ठीक है। या फिर सपोज आपकी कोई जॉब है, ओके, मतलब पहले थी और आपने शादी कर ली और आप सोचते हो कि आपको जो प्रमोशन है वो जल्दी मिल जाएगा भाई शादी करके, ताकि आपको रिजर्वेशन में कंसिडर किया जाए, तो ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, आपको ऐसा कुछ नहीं मिलेगा, ठीक है। अब इसका जो लीगल प्रोविज़न है वो क्या है, वो ये है कि कॉन्स्टिट्यूशन यानी कि सुप्रीम कोर्ट ने सीधा बोला हुआ है, अगर कुछ ऐसा होता है, ठीक है, सपोज़ कोई अपर कास्ट की लड़की है और वो रिजर्वेशन का फ़ायदा उठाना चाहती है, तो वो फ़ायदा नहीं उठा सकती ना वैसे, और अगर किसी जॉब में है तब भी वो किसी की चीज़ का फ़ायदा नहीं ले सकती, ओके। तो मॉरल इस वीडियो का क्या है, मॉरल ये है कि अगर कोई सपोज़ कोई लड़की है, ओके, जनरल कास्ट से या फिर अपर कास्ट से बिलोंग करती है और वो सोचती है कि भाई मैं मतलब जॉब पाने के लिए किसी से मैरिज कर लूँ वगैरह वगैरह, ठीक है, और फ़ायदा उठा लूँगी जॉब का, तो ऐसा कुछ नहीं है, बिल्कुल नहीं होने वाला, ठीक है। हालांकि आपके बच्चों को बेनिफिट्स मिल सकता है, लेकिन आपको बिल्कुल बेनिफिट नहीं मिलेगा, ओके। सो इस चीज़ का आप ध्यान रखिए, ओके। तो फिर भी कोई आपको डाउट है इस रिगार्डिंग, आप इंस्टाग्राम पे हमारी क्वेरी लिख सकते हो। अगर आपको इंस्टेंटली रिप्लाई चाहिए, बिल्कुल आपको मतलब होता है ना टाइम इज़ मनी, तो डिस्क्रिप्शन में जाइए, कुछ नंबर्स है वहाँ आप जाके आप कॉल करो, पे करो, चिल करो, okay. So I hope it is clear.